साथियों, जैसा कि मैंने कहा था कि आपको तीन पद वाला जो भाग है उसको हम अगली क्लास में बताएंगे, तो इसी क्रम में हम लेकर के आ गए हैं। उम्मीद है कि सब कुछ बढ़िया है, अच्छा चल रहा है। एक बार बता दें सभी। आ, तो तीन पद वाला बता देता हूँ, ध्यान दीजिए। टेलीग्राम पे जो साथी नहीं ज्वाइन किए हैं वो हमें ज्वाइन कर लें। तीन पद वाला जो भाग है उसको कैसे करते हैं अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में, बीजगणितीय व्यंजक में। देखिए, अभी इसके पहले काफ़ी कुछ आप पढ़ चुके हैं, है ना, उसके बारे में हम बात नहीं करने वाले फिलहाल, जो पढ़ चुके हैं। तो जो नहीं पढ़े हैं उसके बारे में बात करते हैं, लेकिन थोड़ा सा दिखाना जरूरी है। इनमें आप देख लीजिए, ये सब अब तक आपने पढ़ा है, क्यों पढ़ा है ना? नहीं पढ़ा तो कमेंट करना, ये मैं दे दूंगा, बता दूंगा कैसे इनको भाग करते हैं जब दो पद से अनेक पद में भाग करना हो। ठीक है भैया, हाँ ये सब पढ़ लिए। आइए तीन पद वाला एक करके देखते हैं। चलो आ, इसमें ध्यान देना है कि तीन पद है, ठीक है, बढ़िया है। यहां पर हम क्या करेंगे बाबू, तीन पद तक ले जाएंगे, यानी तीन पद तक जाएगा ऑटोमेटिक वो, लेकिन हम टारगेट करते हैं पहले पद को इक्वल करने का, बस। यानी हमारे पास पहला पद क्या है, वाई स्क्वायर है, तो हम ये कोशिश करेंगे कि वाई स्क्वायर में किसी एक ऐसे पद से हम गुणा करें, एक ऐसे बीजगणितीय व्यंजक से, जिससे हमें टू वाई क्यूब मिल जाए। ये हम टारगेट बना के चलते हैं, ठीक है, पहला बनाने की कोशिश करते हैं बराबर। तो हमें टू लाना है तो सिंपल सा यहाँ पे टू से भी गुणा करना होगा, यानी यहाँ हमें टू शामिल करना होगा, और y का स्क्वायर है, हमें यहाँ y का घात तीन लाना है। तो क्या करेंगे भैया बाबू, यहाँ पर y से गुणा कर देंगे, यानी एक घात से, तो एक घात ये, दो घात ये, फाइनल में तीन घात हो जाएगा, है ना। तो ऊपर हम ले जाएंगे क्या, क्या ले जाएंगे, दो वाई घात एक, ऊपर क्या ले जाएंगे, दो वाई घात एक, चाहे ले जाओ चाहे घात ना लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अब एक चीज और समझना है, ये तो मैंने डिफाइड कर लिया क्या ले जाएंगे। अब हमें सबसे पहले यहां पर इनको उतार लेना है, वाई स्क्वायर जो भी है इनको पूरा पूरा लिख लेना है। हमने टू वाई डिसाइड किया है तो पहले टू वाई से इसमें पूरे में गुणा करेंगे। तो बाबू भैया टू वाई का गुणा जब वाई स्क्वायर में करोगे तो टू वाई क्यूब आएगा, ये तो तुम पहले सीख चुके हो। और जब टू वाई का गुणा टू वाई में होगा तो देखो यहाँ प्लस है, यहाँ प्लस, तो प्लस रहेगा यहाँ पे, तो दो दूना चार और वाई, वाई का वाई स्क्वायर, और टू आई का इस माइनस में गुणा होगा तो माइनस का टू आई। समझ में आ रहा है ना? सेम वैसे होता, ज़्यादा कुछ अलग नहीं होता है। अब इनको मिटा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं।
बढ़िया है सब। चलो चिन्ह पलट जाते हैं, माइनस का प्लस, प्लस का माइनस, ये निपट जाएंगे। ये चिन्ह बदलेगा तो तीन वाई स्क्वायर, क्यों? क्योंकि ये सात वाई स्क्वायर है, इसमें से चार घट जाएगा तो तीन आएगा। चिन्ह असमान है इसलिए सबट्रैक्ट हो जाएगा। अगर आपको नहीं पता ये कैसे हो रहा है तो आपको zero level math पहले पढ़ना चाहिए, क्योंकि जोड़ना घटाना उसमें सिखाया गया है, ठीक है। अब ये चिन्ह बदल गया तो ये क्या हो गया भैया, भैया क्या हो गया, ये प्लस प्लस हो गया, जुड़ जाएगा बाबू। तो चार दो छः वाई, याद रहे जोड़ने घटाने में कभी भी घातों में कोई बदलाव नहीं होता है, ठीक है, बढ़िया। चलो अब क्या करेंगे, समझना समझना प्यार से, देखो आ, अब क्या होगा इसमें, अब हमें तीन वाई का स्क्वायर बराबर करना है ऊपर से, ठीक है, ध्यान देना। यानी हमें इसको टारगेट बना के चलना है कि वाई स्क्वायर में हम किससे गुणा कर दें कि तीन वाई का स्क्वायर आ जाए, ये हमें सोच के चलना है। तो सिंपल सा बात है भैया बाबू कि हमें तीन लाना है तो यहाँ पर तीन से गुणा करना होगा, तीन से गुणा करेंगे तो ये तीन वाई स्क्वायर आ जाएगा। लेकिन इतने से काम नहीं बनने वाला, नहीं बन गया यार, बन गया, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ वाई स्क्वायर था ना, यहाँ पर स्क्वायर लाना था तो तीन वाई स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पर अगर प्लस का साइन है, कुछ नहीं है, तो ऊपर भी प्लस जाएगा। यानी हम कह सकते हैं कि तीन बार गुणा करेंगे, कितनी बार, तीन बार। लेकिन जब तीन बार गुणा करोगे तो क्या आएगा, तीन बार जब गुणा करोगे वाई स्क्वायर में तो भैया ये तीन वाई स्क्वायर आएगा। क्या आएगा बाबू, ये आएगा तीन वाई स्क्वायर, लेकिन साथ में और देखना क्या, तीन का गुणा इस दो में भी तो करोगे, जैसे अभी बताया था तीन दूना फिर छह वाई, और उस तीन का गुणा इस एक में भी करोगे बाबू तो माइनस का क्या आएगा, तीन। एक चीज ध्यान रहे, जब यहां पर ये मैंने पहली बार में तीन पद का भाग दिया था ना, दिया था, फिर घटने के बाद ये दो पद में बचा था, तो हमें यहीं पर ऊपर वाला एक पद उतार लेना था बिना कुछ किए, ठीक है, तुरंत उतार लेना था क्योंकि यहाँ पे तीन पद है तो हमेशा तीन पद में ही जाएगा। अब क्या करेंगे साथी मेरे, यहाँ पे जो चिन्ह है उनको उल्टा कर देंगे, जहां पर प्लस है माइनस, जहां पर माइनस है वहां पर प्लस, तो ये अपोजिट चिन्ह और एकदम समान है तो सबट्रैक्ट होके खत्म हो जाएंगे, और ये प्लस प्लस जुड़ जाएगा, दस आ जाएगा। इस तरीके से क्या हो जाएगा, इसमें शेषफल आ जाएगा दस। लिख लीजिए जल्दी से, आ, फटाफट इनको लिखो, आगे बढ़ें। चलो बढ़िया है, लिख लिए, अच्छा है। अगला, ए भाई आगे चलो ना यार, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा मगर प्यार से। अगला क्वेश्चन आ, इसमें का तो ये सेकंड क्वेश्चन है, लिखो। जेड का मैं पहले ऐसे लिखता हूँ सीधा सा, तीन पद वाला करना ना यार, रुक जाओ, लिखो एक्स का square minus one minus x, दिख रहा बढ़िया। इनको भाग करेंगे किससे पता है, यक्स का चार माइनस तीन यक्स का स्क्वायर माइनस फोर एक्स और माइनस पाँच। पहले माइनस लगाते हैं, बाद में प्लस करना आसान रहता है। इनको भाग कैसे करेंगे जान रहे हो? आसान है, देखो बहुत सिंपल है। यहाँ तीन पद है तो ये तीन पद तक जाएगा पूरा पूरा एक बार में। हम सबसे पहले टारगेट करते हैं पहले पद को, ठीक है भैया। यानी हम ये देखते हैं कि यक्स स्क्वायर में किससे गुणा कर दें कि हमें यक्स का पावर फोर मिल जाए, ये हम टारगेट बना के चलते हैं, ओके। तो यक्स घात चार लाना, यहाँ पर दो घात है, हर कोई जानता है गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं। अगर हम यक्स के घात दो से गुणा कर दें तो यक्स के घात चार हो जाएगा, है ना। हमें मिल गया कि यक्स का स्क्वायर होगा वो पद, क्या होगा, यक्स का स्क्वायर। अब हम उस यक्स का स्क्वायर से गुणा करेंगे किसमें, उस यक्स के स्क्वायर से हम इस पूरे वाले पद में गुणा करेंगे, पूरे वाले में, अरे इस वाले में पूरे में ना, ठीक है भैया। तो बाबू चलो यहाँ लिख लेते हैं, यक्स स्क्वायर का यक्स स्क्वायर में गुणा करोगे तो यक्स घात चार आ जाएगा, और यक्स स्क्वायर का गुणा जब वन में करोगे तो ये यक्स स्क्वायर आ जाएगा, और यक्स स्क्वायर का गुणा जब इस यक्स में करोगे तो माइनस यक्स का क्यूब आ जाएगा। देखो कुछ मामला फंसता हुआ लग रहा है क्या? इनको सब ट्रैक करें कितना आएगा? क्वेश्चन एक बार मिला लूं मैं, यही है कि कुछ अलग है? नहीं क्वेश्चन यही है, ठीक है, क्वेश्चन यही है, ओके चलो कोई दिक्कत नहीं, डोंट वरी, ठीक है। आइए चिन्ह को पलटेंगे हर जगह, माइनस का प्लस प्लस का माइनस, ये खत्म, ये माइनस माइनस जुड़ेगा, माइनस चार एक्स स्क्वायर, ओके डन। अब समझना है यहाँ पर क्या समझना है, ये घात तीन है, वो क्या है ऊपर घात दो है, इनमें थोड़ा सा आपको झोल मोल करना पड़ेगा। झोल मोल क्या जान रहे हो?
पता है क्या? चाहे तो इनको एक बार हम बता देता हूं, ऐसे इनको उतार लो नीचे, ये माइनस एक्स का क्यूब, और इनको ऐसे उतार लेंगे फोर एक्स। एक्चुअली इन दोनों में कोई कैलकुलेशन नहीं हो रहा है, चिन्ह तो यहाँ पर भी बदल जाएगा, सॉरी हाँ यहाँ पर चिन्ह बदला था, ये भी बदलेगा तो ये प्लस हो जाएगा, लेकिन इनमें कुछ हो नहीं पाया, इन दोनों में आपस में कुछ कोई प्रक्रिया नहीं हो पाई क्योंकि घातें असमान थी, पद अलग अलग हैं, तो असमान पद ना जुड़ते हैं ना घटते हैं। अगर एक समान घात वात होती तो जुड़ के कोई एक पद बन जाता है ना। लेकिन आप क्या करेंगे जानते हो, चाहे तो इनको आप फिर से भाग ले जाओ। समझते चलिए, जो जो ऑप्शन है बता दे रहा हूं। पहले एक्स का स्क्वायर गया था ऊपर, एक ऑप्शन तो ये था, एक ऑप्शन ये था कि इनको हम साइड में लिखते, कहीं दूर कहीं दूर लिखें और ऊपर से उतार उतार के सबको हल कर लें, इनको लास्ट में भाग कर दें, ठीक है, ये एक तरीका था। क्यों सही नहीं ना हो? चलो पहले ये ट्राई करते हैं, सही होगा गलत होगा कुछ भी होगा हम करेंगे, इसी में दिखाएंगे, इसी में गलत भी होगा तब भी सही करके दिखाएंगे। चलो ट्राई करते हैं, सीखेंगे बहुत कुछ। आइए साथ ही मेरे, फिर से हम इसको बराबर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर माइनस है इसलिए ऊपर माइनस ले जाएंगे। ओके चलो आ, अब हमें यक्स का स्क्वायर है, फोर एक्स का स्क्वायर लाना है, तो सिंपल सा हम फोर ले जाएंगे, तो फोर ले जाएंगे तो फोर का जब इसमें गुणा होगा, देखो ये है ना हमारे पास, ये है ना ऊपर पूरा पद, इसमें फोर का गुणा होगा तो क्या आएगा, कर लोगे ना, करके देखो ना, फोर का एक्स स्क्वायर में तो फोर एक्स का स्क्वायर और फोर का वन में तो फोर, सिंपल सा बात है, पूरा पूरा फोर आएगा। फोर का मल्टीपल माइनस एक्स में होगा बाबू तो माइनस का फोर एक्स, ठीक है, ये आएगा पूरा। तो क्या होगा भैया, तो क्या होगा, तो कुछ नहीं होगा, ऐसे उतरता चला जाएगा। चलो जो भी जाएगा हम करते देखेंगे। चलो बेट एंड वॉच। तो फोर का गुणा करो भैया, माइनस ये है, ये भी माइनस है, तो यहाँ सॉरी प्लस है तो minus plus minus four x का स्क्वायर और माइनस प्लस माइनस, देखो चिन्ह का यहाँ से ख्याल रखना है, ये माइनस है, ये वन भी माइन प्लस था तो ये माइनस आएगा फाइनल में, तो फोर आएगा। माइनस ये है और ये माइनस है तो प्लस आएगा फोर एक्स। समझते चलो इनको प्यार से, ओके। अब देखिए क्या करेंगे, चिन्ह फिर से पलटेगा, चिन्ह फिर से बदलेंगे सारे, ये निपट जाएंगे, ये प्लस माइनस ये भी निपट जाएंगे, ये बचेगा आपका यक्स का क्यूब और ये प्लस का फोर। देखो आ गया ना पहले पक्ष में ये, क्यों आ गया ना भैया, कुछ गड़बड़ हो रहा है कहीं का यार, अगर होगा तो मुझे बता देना, बाकी मैं ट्राई करूंगा अपनी तरफ से अच्छा करने की। जो भी होगा मैं देख लूंगा इनको, कोई दिक्कत नहीं है। चलो फोर का इसमें गुणा हुआ, फोर एक्स स्क्वायर, फोर का इसमें हुआ, फोर का इसमें हुआ, ठीक है डन। चल भाई ऊपर कुछ बच रहा है क्या? ऊपर कुछ बच रहा है क्या? हाँ हो, ऊपर बच रहा है भैया। क्या बच रहा है ऊपर? देखो जब मैं पहली बार तीन पद का भाग ले गया तो यहां पर मुझे ऑलरेडी तीन पद नीचे प्राप्त हो गया था संयोग से। दूसरी बार मैं ले गया तो मेरे पास केवल दो पद बचे हैं। अब ऊपर एक पद जो पांच है इसको यहां उतार लेंगे क्योंकि इनका काम लगेगा, है ना, काम लगेगा ना इनका। लेकिन ये सजातीय हो रहे हैं आपस में तो जुड़ जाएंगे, ये पांच और चार जुड़ जाएगा ना, जुड़ जाएगा ना। तो हम इनको लिख सकते हैं फाइनल में नौ। क्या लिख सकते हैं? प्लस में नौ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। क्या लिखेंगे? प्लस में नौ। अब हमें यक्स क्यूब लाना है, ऊपर यक्स हमारे पास ऑलरेडी है तो हम प्लस यहां ले जाएंगे, यक्स बार ले जाएंगे बाबू, कितनी बार? यक्स बार ले जाएंगे, ठीक है। जब यक्स बार ले जाएंगे तो कितना होगा? यक्स का यक्स में गुणा होगा, यक्स का क्यूब प्लस प्लस प्लस, ठीक है। अब इस प्लस यक्स का गुणा इस वन में होगा तो ये भी यक्स हो जाएगा, और इस प्लस यक्स का गुणा, ए रुक जा, हाँ ठीक है, इस यक्स में होगा माइनस में तो माइनस एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। समझते चलना, अभी यहाँ कहाँ बात झोल मोल हो रही, जो भी होगा देखा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो तो भैया क्या आएगा ये, क्या आएगा ये? कुछ भी आएगा, आएगा तो है ये। चलो अब इनमें चिन्ह चेंज करो, ये निपट जाएंगे, ये चिन्ह बदलेगा, ये प्लस है, देखो इनको थोड़ा सीरियल से कर लेंगे अब, क्योंकि अब आपस में बचे हैं, बाकी कोई पड़ोसी नहीं बचा है, ऊपर सब खत्म है। तो ये प्लस एक्स का स्क्वायर हम सबसे पहले लिख लेंगे और ये माइनस का यक्स लिखेंगे, फिर ये प्लस का नाइन लिखेंगे, थोड़ा अच्छा लगेगा सीरियल से। ठीक है भैया, ठीक है। लेकिन अब कैसे करें कि ये आ जाएं? देखो इनका सीरियल क्या है, यक्स स्क्वायर है, फिर एक है, फिर यक्स है, यानी बीच में एक अचर पद है। तो हम इनको ऐसे सीरियल में लिखते हैं जैसे ऊपर है, जिससे इनको हल करने में आसानी हो। ठीक है, तो मैंने यक्स का स्क्वायर लिख लिया पहले, फिर ये प्लस का नौ माइनस का यक्स। अब बताओ सब कुछ तो बराबर आ रहा है, बीच में नौ कैसे आएगा भैया? बीच में नौ कैसे आएगा? कुछ बात फंस गई क्या लग रहा है मुझे, कुछ लोचा हो गया इसमें लग रहा है यार। रुको देखता हूँ, बताता हूँ, एक मिनट सेकंड, रुको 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 रुको, कोई बात नहीं, डरने की बात नहीं, सही करके दे रहा हूँ।
इसका सेकंड क्वेश्चन देखिए, अगला वाला ये क्या कह रहा है, देखिए मगर बहुत ही प्यार से। साथियों ये थोड़ा सा अलग तरह का क्वेश्चन है, इसमें आपको थोड़ा सा और भी सावधानी बरतनी है, ठीक है। देखिएगा कैसे, ये क्वेश्चन बिल्कुल अलग है, बिल्कुल सबसे जुदा है। हाँ, इसमें x का पावर फोर है, यहाँ पे x का स्क्वायर है, यहाँ पर x है, इसमें फाइव है, यहाँ पर क्या है, x का स्क्वायर है। तो सबसे पहले हम वैसे ही कोशिश करेंगे x का पावर फोर लाने की, क्योंकि पहला पद क्या है, x पावर फोर है, तो इसलिए हम यहाँ पर x का स्क्वायर ले जाएंगे। यानी जब हम x का स्क्वायर पे गुणा करेंगे इस नंबर में पूरे में, तो ध्यान देना मिलता क्या है हमें, ध्यान देना इसमें गुणा करने पे क्या मिलेगा। एक तो x का पावर फोर मिलेगा, एक x का स्क्वायर मिलेगा और एक मिलेगा x घात तीन। ये आप ध्यान रखना, ठीक है। अब यहां पर एक बहुत समझने वाली बात है, वो क्या है, यहां पर एक x का क्यूब मिल रहा है। अगर इसको हम इन लोगों के साथ में रख देंगे तो इन सबको खराब कर देगा, क्योंकि वो इसमें एडजस्ट नहीं होगा। हम्म <coughs> क्योंकि तीन घात वाला कोई है नहीं। तो हम एक काम करेंगे, क्या पता है, यक्स का पावर फोर तो इसके नीचे लिखेंगे, ठीक है, यक्स का स्क्वायर भी हम इसके नीचे लिखेंगे, ये भी ठीक है, लेकिन यक्स का क्यूब हम इसके नीचे नहीं लिखेंगे। पता है कहाँ लिखेंगे उसको? उसको एकदम लास्ट में लिखेंगे, ले जाकर के एकदम बाहर। कहां पर पता है तुम्हें? देखो लास्ट में इसको बाहर बाहर किए रहेंगे, बाद में काम चला लेंगे। तो ये माइनस चिन्ह के साथ है, ये ऐसे है, ठीक है, ऊपर साइड का हिस्सा है ये। ये माइनस यक्स का स्क्वायर, इसको हम यहां कहीं साइड में लिख देंगे, और सॉरी यक्स का क्यूब जो भी है, ठीक है। क्या करेंगे बाबू, इसको यक्स का क्यूब इसको कहीं साइड में लिख देंगे, साइड में पड़ा रहेगा, इसमें साथ में नहीं लगाएंगे, याद रखना। ओके, चिन्ह बदलिए, ये खत्म हो जाएंगे, ये माइनस फोर एक्स स्क्वायर, और ये आपका फोर एक्स ऐसे नीचे उतर जाएगा क्या? बोलो, इसमें तो कुछ नहीं होने वाला ना, कोई है इसके आगे पीछे? नहीं है ना, तो इनको ऐसे उतार लो, फिर कुछ नहीं है तो फोर एक्स। और फिर चूंकि ये तीन पद है हमारे पास, क्या है, तीन पद है ना, तो हम इनको क्या करेंगे, इनको क्या करेंगे भैया, मतलब तीन पद वाला इधर है तो इनको भी साथ में उतार लेंगे ना, ये पांच हो गए। ओके, हमारे तीनों पद पूरे हो गए। अभी ये चच्चा ये लटके बचे हुए हैं, इनको प्लस चिन्ह करो, सारी प्रक्रिया इनके साथ भी करेंगे, जैसे यहाँ चिन्ह बदला वैसे इनके साथ भी बदला। अब इनको लास्ट में यहाँ लिख लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, नहीं। अब इस तरीके से देखो काम बन जाएगा आपका। आप कितनी बार ले जाओगे, अब देखो यहाँ पे समझो, हम अब इनको बराबर करने की कोशिश नहीं करेंगे, अब हम इनको बराबर करने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि ये बिल्कुल अपच टाइप का है, पच नहीं रहा है, ये साथ में सबके एडजस्ट नहीं हो रहा है। इसको बराबर करने के लिए हम पहले यक्स बार ले जाएंगे, ये अलग तरह का क्वेश्चन है, ध्यान देना, ठीक। तो जब यक्स बार ले जाओगे भैया तो इसमें गुणा होगा तो यक्स का क्यूब आएगा। क्या आएगा? यक्स का क्यूब ना, गुणा कर ले, देखो यक्स का स्क्वायर, ये प्लस का वन माइनस का यक्स, यही है ना। यक्स से गुणा करो इसमें, यक्स का क्यूब, एक्स का गुणा इसमें होगा तो यक्स, यक्स का गुणा इसमें होगा माइनस एक्स का स्क्वायर, ये इतना मिलेगा। ध्यान रखना इनको हम आगे पीछे इधर उधर कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हम यक्स का क्यूब ला के इसको चुप्पे से इसके नीचे लिखेंगे सबसे पहले, और यक्स जो है इसके फोर एक्स के नीचे लिखेंगे, मतलब जो सजातीय पद है उनको उन्हीं के नीचे एडजस्ट करेंगे, याद रहे, ठीक है। यक्स का स्क्वायर ला करके इनके नीचे लिखेंगे, ये मतलब लिखा मैंने वो सब, लेकिन उनको जगह जगह पे एडजस्ट किया, नहीं तो ये अन्यथा फंस जाएगा क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चन में ये चीज आपको सावधानी बरतनी है। आप क्या करोगे, चिन्ह पलट जाएंगे सभी, ये प्लस माइनस घट जाएगा तो तीन एक्स, और ये भी चिन्ह पलटेगा, ये खत्म हो गया। ए भाई कुछ गड़बड़ हो गया क्या? नहीं ना, कुछ बच रहा है क्या? एक मिनट जरा सोचो, इसमें कुछ बच रहा है क्या? पांच भी तो था, तो पांच तो बचा है ना भैया। हाँ एक चीज और रुको एक मिनट, सॉरी, ये कहाँ कट रहा है? ये तो बराबर थोड़े है। रुको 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 रुको, ये प्लस माइनस तो हुआ ठीक है, लेकिन ये घटेगा क्योंकि ये चार एक्स स्क्वायर है, ये केवल एक्स स्क्वायर है, घटेगा बाबू, ये कटेगा नहीं। हाँ ये क्या होगा, ये भी तीन एक्स आएगा क्योंकि ये भी बराबर नहीं आपस में दोनों पद, घाते बराबर हैं लेकिन पद बराबर नहीं। ऊपर पांच बच रहा था, इसे उतार लेंगे, ये निपटेगा, ये बस अकेले केवल बस। अब अब हमें तीन एक्स का स्क्वायर लाना है, माइनस में है तो ऑलरेडी यहाँ माइनस ले जाएंगे, माइनस तीन, तीन का इसमें गुणा करोगे माइनस तीन एक्स का स्क्वायर, और माइनस तीन का वन में गुणा करोगे तो माइनस तीन आएगा, और माइनस तीन आप कहाँ लगाओगे, लास्ट में लगा दें क्या? हाँ क्यों, देखो बता देता हूँ, ये एक्स का स्क्वायर है, प्लस का वन है, माइनस का एक्स है। अगर हमने तय किया कि इसमें माइनस तीन से गुणा करेंगे ना, यही तो बना नीचे, ध्यान देना, तो तीन का इसमें गुणा करोगे बाबू तो माइनस तीन एक्स का स्क्वायर, और तीन का जब माइनस तीन का प्लस वन में गुणा करोगे तो क्या होगा, माइनस तीन, और माइनस तीन का गुणा माइनस एक्स में होगा तो प्लस तीन एक्स, ठीक है। अब जो जहां जैसे जिनकी जरूरत है इनको वैसे वहां एडजस्ट करेंगे। तीन एक्स का स्क्वायर को स्क्वायर की जगह पर लिखेंगे, ये माइनस तीन को पांच की जगह पर लिखेंगे, क्योंकि ये सजातीय पद है, आपस में जुट घट सकते हैं। अगर हम माइनस तीन को इसके नीचे लिख देंगे तो कुछ नहीं होगा इसमें, ठीक है। और तीन एक्स को इसके नीचे लिखेंगे।
तो प्लस तीन एक्स को क्या करेंगे, इसके नीचे ला के लिख देंगे। ठीक है भैया, चिन्ह बदलेंगे, ये निपट जाएँगे, ये भी निपट जाएँगे, ये बदलेगा आठ आ जाएगा, ये आंसर आ गया, यानी शेषफल आ गया। ठीक है, कोई डाउट किसी को इसमें? नहीं? अगर कोई दिक्कत है तो बताइए। ये बिल्कुल अलग तरह का सवाल था, एकदम अलग। ठीक है, इस तरह का सवाल बहुत रेयर केस में आपकी परीक्षा में पूछा गया तो पूछा गया, नहीं तो कोई पता नहीं पूछा जाएगा। हाँ तो फिर अगला क्वेश्चन दें। हम्म, क्या कहते हो? चलो अगला क्वेश्चन ले लो। देखिए अगला बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसी तरह का बड़ा सा, लिखिए। इसको मैं अभी हल करवाया था क्या? अभी सब दो दो पद वाला ही हुआ है ना। हम्म, लिख लो, एक और लिख लो। चलो, दो एक्स का क्यूब, मेन पहले वही क्वेश्चन है, लिखिए। इनको भाग देना है एक्स का स्क्वायर, किसके भाग देना है? एक्स का स्क्वायर और टू एक्स माइनस वन, ये प्लस है। ठीक है, याद रहे यहाँ पर वन है, यहाँ पर क्या है भैया? वन है बाबू, क्या है? वन है, याद रखना इसको। ओके, हाँ, टू एक्स का क्यूब माइनस सेवन एक्स का क्यूब और माइनस फोर एक्स प्लस का सेवन, इनको क्या करना है? भाग देना है। अब ध्यान रखना है यहाँ पर कैसे होगा। देखिए सबसे पहले हम कोशिश करेंगे पहला वाला बराबर करने की, यानी टू एक्स का क्यूब हमें लाना है एक्स स्क्वायर में, तो हमें पता है कि यहाँ हमें टू भी लाना है, तो सबसे पहले तो हम टू से गुणा करें जिससे यहाँ टू आ जाए। ये हमारा स्क्वायर है, हमें क्यूब लाना है, एक घात बढ़ाना है। अगर एक घात बढ़ाना है तो ऊपर क्या करेंगे? एक्स से गुणा। अब दो एक्स का जब गुणा करोगे भैया, देखो इनको, देखो ना, इनको पूरा यहाँ लिखो, x square plus two x minus one. इनको जब दो एक्स से गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा जानते हो? दो एक्स का गुणा होगा बाबू तो ये आपका टू एक्स क्यूब मिलेगा। दो एक्स का जब गुणा इस दो एक्स में होगा तो ये फोर एक्स का स्क्वायर मिलेगा, और इस दो एक्स का गुणा जब माइनस वन में होगा तो माइनस का टू एक्स। ठीक है, बढ़िया। तो चलो टू एक्स का क्यूब और टू एक्स का जब इसमें गुणा होगा तो क्या हो जाएगा? और फोर एक्स का स्क्वायर। ठीक है, ध्यान रखना इसको, प्लस में ही रहेगा। और माइनस टू एक्स का जब इसमें गुणा होगा तो माइनस का टू एक्स। अब ये निपट जाएँगे, ये आपके प्लस माइनस। देखो यहाँ पर कुछ बात अलग हो रही है कि नहीं? एक मिनट रुको, घात स्क्वायर में था यार क्वेश्चन में क्या? सॉरी भैया, यहाँ घात जो है क्वेश्चन स्क्वायर में था, तभी तो मैं सोचा कैसे फंस रहा है ये। देखो एक मिनट, अक्सर जो है ना क्वेश्चन ऐसे ही मिलेंगे आपको DELED में, ये स्क्वायर है, तभी तो मैं सोचा यहाँ फंस रहा है। कुछ लोग कहेंगे जब क्वेश्चन फंस जाता है तो बदल लेते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, क्वेश्चन वैसे ही था, आपको परीक्षा में ऐसे ही मिलेगा, उल्टा पुल्टा नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर घात अलग अलग असमान तरह का मिलता है तो इनको आप किनारे रखोगे, जैसे अभी पहले वाले में बताया था, ठीक है। चलें तो अब ये प्लस माइनस क्या होंगे, घटेंगे तो तीन एक्स का स्क्वायर आएगा, और ये भी चिन्ह चेंज होगा, आपस में घटेंगे तो माइनस का दो एक्स, ऊपर से सात को यहाँ पे लिख लो, ठीक है भाई। हाँ अब क्या करेंगे, कैसे आएगा, तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस सात। अब अगर हम तीन बार ले जाएं तो कितना आएगा, तीन बार काहे को ले जाएंगे पता है तुम्हें? नहीं पता है तो पता बता देता हूं। देखो हमें पहला वाला पद बराबर करना है, तीन एक्स का स्क्वायर लाना है, ऊपर केवल एक्स का स्क्वायर है इसलिए हम पहले प्लस तीन बार ले जाएंगे, तो तीन एक्स का स्क्वायर आएगा, और प्लस तीन का गुणा दो में करोगे तो प्लस छः एक्स आएगा, और प्लस तीन का गुणा माइनस का इसमें करोगे तो माइनस तीन। ये चिन्ह बदलेंगे निपट जाएंगे, ये भी बदलेंगे, ये नहीं निपटेंगे, ये आपस में जुड़ जाएंगे आठ एक्स, और ये भी चिन्ह बदलेंगे दस। इस तरीके से आपका ये शेषफल आ जाएगा, इसमें कुछ नहीं होगा। ये माइनस, सब माइनस माइनस है तो माइनस आठ एक्स आएगा, ठीक है भैया। कोई डाउट किसी को बता दो मुझे, नहीं ना। ये था तीन पदों वाला व्यंजकों का भाग। इसमें किसी को कोई तकलीफ, कुछ दुख दर्द तो मुझे बताओ, अगर नहीं तो फट से लिख लो। इस वीडियो में बस इतना ही, बहुत बहुत thank you. Class को खूब दबा के शेयर करें, और अगर आप इसे यूट्यूब पर देख पा रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें PVR Study को, और दोस्तों को भी शेयर करके कमेंट करें कोई भी डाउट है। धन्यवाद।